दोस्तों जब भी हम एक नया pen card के लिए apply करते हैं या फिर हम अपने pen card पर कोई correction करवाते हैं तो उसके बाद हमें एक acknowledgement number मिलता है और कभी-कभी हमें जो हमारी जो slip होती है हमें पता नहीं होता है और अगर आप चाहते हैं कि कैसे आपको घर बेठे अपने mobile phone से अपने acknowledgement की receipt को download करना है तो इस वीडियो में आप जानेंगे हैलो दोस्तों मिर नाम नवीन है आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चल हमसफर टैग से चलिए सीखते हैं दोस्तों pen card की acknowledgement receipt को download करना बहुत ही आसान है आपको अपने mobile phone पर google chrome browser को open करना है और आप search करेंगे download pen card acknowledgement number और यहां पर आप देखेंगे जो पहली website है onlineservice.nsdl.com दोस्तों याद रखेगा कि आपने जिस भी website से आपने अपना pen card बनवाया है आपको उसी website पर जाना है जैसे मैंने यहां पर onlineservice.nsdl से बनवाया है तो मुझे इस website पर click करना होगा हो सकता है कि आपने किसी other website जैसे कि UTI की website है आपने यहां से बनवाया हो तो आपको इसी website पर जाना होगा तो चलिए हम इस वाइले website पर click करते हैं जहां से अपना pen card बनवाया था और याद रखेगा अगर आपने अपना pen card किसी cyber cafe से बनवाया है या फिर हो सकता है आपने किसी CSE point याने कि जन सेवा केंदरे पर जाकर अपना pen card बनवाया है तो अगर आपने किसी और के थूर यहां के ज़रू कर दो अब यहां पर आप दीखेंगे सबसे पर यहां पर pen card number आ रहा है तो आभी हमें अपना pen number नहीं पता तो यहां पर आपको acknowledgement number का एक option यहां पर आपको सबसे पहले acknowledgement number टाइप करना है और यहाँ पर आपको अपना date of birth का month टाइप करना है और आपको year टाइप करना है और इस capture को आप fill up करेंगे और यहाँ पर submit कर लेंगे अभी आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है please note that e pen card be generated only after pen is allotment by ITD यानि कि अभी हमने अभी कुछ देर पहले pen card के लिए apply किया था यहाँ पर इसलिए बता रहा है कि जब हमारा e pen card generate हो जाएगा उसके बाद हम अपने receipt को download कर पाएंगे तो दूसरा तरीका acknowledgement download करने का यह है दोस्तों कि आपको यहाँ पर जो है कि apply online की सामने आपको बगल में register user पर क्लिक करना है और यहाँ पर जब आपने pen card apply किया होगा तो यहाँ पर आपको एक token number मिला होगा तो token number आप यहाँ पर fill up करेंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना email id एंटर करना होगा जो भी आपने pen card apply करते वे time दिया था और यहाँ पर आपको अपना data of birth को आपको select करना है इस capture को यहाँ पर fill up करेंगे और submit पर क्लिक करेंगे अब दोस्तों आप देख पाएंगे यहाँ पर यह हमारी receipt है चाहे तो हम यहाँ पर password अपना एंटर करके जो हमारा data of birth है उसको fill up करेंगे और हमारा यह open हो जाएगा चाहे तो आप directly download pdf पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका acknowledgement receipt यहाँ पर download हो जाएगी आपको simple क्लिक करना है और दोस्तों अगर आप हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को यार subscribe करके यहाँ पर bell icon को और पर ज़रूर प्रस करके रखेगा ताकि future में जब भी आप हमारी वीडियो देखें तो आपको notification मिल जाए सबसे पहले और अपना date of birth आपको यहाँ पर fill up करना होगा क्लिक करते ही आप देखेंगे यहाँ पर अब आपका एक्रनलोजमेंट रिसेप्ट जो है डाउनलोड हो चुका है तो इस तरीके से आप बहुत ही असाने से आपने pen card की एक्रनलोजमेंट slip को डाउनलोड कर पाएंगे